नमस्कार दोस्तों, Sharmaji Ki Rasoi में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज हम मैंगो का मुरब्बा बनाने वाले हैं, आम का मुरब्बा बनाने वाले हैं हम, जिसके लिए हमने ये दो किलो आम ले ली है और आम काफ़ी सख्त वाले हैं आम ही लिए हैं हमने, ताकि हम इसे किसनी से अच्छे से क्रश कर सके। दो किलो आम को अच्छे से मैंने धो लिया है और अब हम इसे चक्कू की सहायता से छील लेंगे। ऊपर का छिलका पूरा निकाल लेना है हमें और अच्छे से, और फिर हमें इसे किसनी से ग्रेट करना है पहले थोड़ा, और थोड़ा हम चॉप भी करने वाले हैं। मोटी वाली किसनी से ग्रेट करना है। ग्रेट करने के लिए हमने ये थोड़े सख्त वाले आम लिए हैं। देखिए अब मैं आम को पूरा, मैंगो को पूरा छील लेने वाली हूँ। आप आम आप कोई भी आपकी पसंद के हिसाब से ले सकते हैं। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। देखिए बहुत जल्दी छिल जाते हैं ये आम। इस तरह से जो आलू छीलने वाला चक्कू होता है उसी से यह हमने छीले हैं, क्योंकि ये सख्त वाले आम हैं, तो सॉफ्ट वाले आम हमें नहीं लेना है। वैसे तो केरी का मुरब्बा बनाया जाता है पर उसमें बहुत ज़्यादा शक्कर डालना होता है, तो इसके लिए हमने आम का मुरब्बा बनाया है ताकि शक्कर ज़्यादा डालनी ना पड़े। और अब हम इसी तरह से पूरे आम को छीलेंगे। आप आपके हिसाब से आपको जो भी आम पसंद हो उस हिसाब से आप वह आम ले सकते हैं, पर सिर्फ आम थोड़ा मीठा होना चाहिए। आम अगर थोड़ा मीठा होगा तो आम के अंदर शक्कर कम डालना होगी और शक्कर ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। इसी के लिए हम नहीं यहाँ थोड़े मीठे वाले ही आम लिए हैं। अंदर से टेस्ट करके देखे है हमने आम को, तो थोड़े मीठे हैं ये आम। और अभी इसी तरह से हम इन्हें पूरा छील लेने वाले हैं। बहुत ध्यान से अगर बनाया जाए तो पूरे एक साल तक यह चल जाता है ये मुरब्बा आम का। आप केरी का भी मुरब्बा बना सकते हैं, पर केरी का मुरब्बा बनाने के लिए काफी ज्यादा मात्रा में शक्कर डालना होता है। अब हम ऊपर की लेयर इसकी निकाल देंगे और इसे ग्रेटर से थोड़ा पहले ग्रेट कर लेंगे। अगर आपको आप चाहे तो पूरा ग्रेट भी कर सकते हैं या फिर पूरा इस तरह से चॉप कर कर भी बना सकते हैं। ब्रेड के साथ खा सकते हैं हम इसे, चपाती पराठे के साथ खा सकते हैं। पराठे के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है ये आम का मुरब्बा। और इसे धूप में रखकर भी बनाया जाता है, पर हमने इसे पका कर ही बनाया है क्योंकि अभी आज के मौसम में बहुत ज़्यादा धूप नहीं है, थोड़े थोड़े बादल है, बारिश का मौसम हो रहा है और इस मौसम में हम धूप में नहीं रख सकते। आम को सीधी साइड से पकड़े और फिर ऐसा इस तरह से ग्रेट करें। उल्टा आम अगर हम पकड़ेंगे तो बिल्कुल भी ग्रेट नहीं होने वाला है हमारा आम। हमने ग्रेटर भी ये थोड़ा मोटा वाला लिया है ताकि मोटे मोटे लच्छे बन जाए। ये आपकी पसंद के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको मोटा मुरब्बा चाहिए या बारीक वाला। तो हम इस तरह से किसनी से ग्रेट कर लेंगे और फिर थोड़े थोड़े टुकड़ों में भी चॉप कर लेने वाले हैं इस मैंगो को। आप आम भी कोई भी ले सकते हैं, हापुस आम ले या फिर आपकी पसंद से केसर ले, पर केसर आम थोड़ा सख्त नहीं आता है।
और देखिए अब बढ़िया लच्छे बन रहे हैं हमारे इसके। आप बारीक बारीक चॉप कर कर भी ले सकते हैं, थोड़े लंबे लंबे लच्छे भी चॉप कर कर ले सकते हैं मैंगो के। अक्सर मैंगो बारह महीने तक नहीं आता है तो जब भी हमें मैंगो खाने की याद आए तो हम इस आम के मुरब्बे का स्वाद ले सकते हैं। आप इन्हें पराठों के साथ तो इतना भी टेस्टी लगता है ये आम का मुरब्बा कि आप सोच भी नहीं सकते। और हम इसके अंदर केसर डाल के भी बनाने वाले हैं, क्योंकि केसर के स्वाद से इससे गला भी खराब नहीं होने वाला है। और इसी बहाने से थोड़ा थोड़ा केसर भी सभी के खाया जाता है। देखिए अब थोड़ा हमने ग्रेट कर लिया है और थोड़ा अब हम मैंगो को टुकड़े टुकड़ों में छोटे छोटे टुकड़ों में चॉप कर लेने वाले हैं। इस तरह से चॉप करें, बहुत जल्दी चॉप हो जाता है मैंगो भी। और देखिए आप, ये सख्त है इसीलिए इतना बारीक चॉप हो रहा है। अगर यह सॉफ्ट होता तो बिल्कुल भी चॉप करना नहीं होता, चॉप करने में बहुत प्रॉब्लम आती है। तो हमें थोड़ा सॉफ्ट वाला ही मैंगो लेना चाहिए। आप इस तरह से भी इसे चॉप कर सकते हैं। देखिए बहुत अच्छी क्वालिटी का मैंगो लिया है हमने, क्योंकि थोड़ा सख्त भी चाहिए था हमें और यह थोड़ा मीठा भी है मैंगो, तो हमें शक्कर भी थोड़ी कम डालना होगी। दो किलो मैंगो के अंदर हम लगभग 750 ग्राम या फिर ज़्यादा से ज़्यादा एक किलो तक की शक्कर डालेंगे। मैं 750 ग्राम ही डालने वाली हूँ शक्कर इसके अंदर। और फिर देखिए आप कितना बढ़िया हमारा आम का मुरब्बा बनकर तैयार होता है। खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही लाजवाब होता है ये और सभी को बहुत पसंद आता है। आप इसे थोड़ा फ्रिज में भी रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है ये। हम एक साल तक भी इसको स्टोर करके रख सकते हैं, पर ये बनता ही इतना अच्छा है कि एक साल तक चलने ही वाला नहीं है, बहुत जल्दी ख़त्म हो जाने वाला है ये, क्योंकि सभी को बहुत पसंद भी आने वाला है ये। खाने में भी टेस्टी होता है और जैसे आम का सीज़न चला जाएगा तब आप इसको बारिश के दिनों में गर्मा गर्म पूड़ी के साथ, गर्मा गर्म पराठों के साथ आप यहाँ मैंगो का मुरब्बा खा सकते हैं। तो फिर देखिए आप कितना टेस्टी लगता है, क्योंकि अभी तो मैंगो काफ़ी आ रहे हैं बाज़ार में और काफ़ी कॉस्ट भी कम हो गई है मैंगो की, तो इसी समय हमें यह व्यंजन बनाने चाहिए। देखिए अब मैंने 750 ग्राम चीनी डाल दी है इसके अंदर और ये इसके ऊपर मैं ये मैंगो डाल देने वाली हूँ। थोड़ा सा 15-20 मिनट मैं इसे इसी तरह से छोड़ दूंगी, कोई पानी डालने की आवश्यकता नहीं है इसके अंदर, ताकि इस मैंगो के पानी से ही यह शक्कर मेल्ट हो जाए। और ये हमने थोड़े से केसर के धागे ले लिए हैं और अब हम इसके अंदर बहुत थोड़ा सा पानी डालकर इसे भिगाने के लिए छोड़ देंगे। जब तक यहाँ मैंगो पा, के पानी से शक्कर मेल्ट होती है थोड़ी, तब तक हम यह तैयारी कर लेंगे। थोड़ी हमने दस एक इलायची ले ली है और इलायची को छील कर मैं इस खल के अंदर, छोटे से खल के अंदर कूटने वाली हूँ। कभी भी ध्यान रहे इलायची लौंग कूटने का खल अलग ही होना चाहिए। तो थोड़ा इलायची पाउडर भी डालेंगे हम और थोड़ा केसर भी डालने वाले हैं। देखिए पाउडर पूरा बनकर तैयार हो गया है और अब हमने इसे कढ़ाई को गैस के ऊपर रख दिया है। देखिए शक्कर थोड़ी गीली सी हो गई है और अब हम गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और लगातार इसे चलाते हुए पकाएंगे। देखिए आप शक्कर पूरी थोड़ी सी गीली गीली सी हो गई है शक्कर, क्योंकि ये आम के अंदर का जो भी पानी था इसके अंदर लग चुका है। बहुत अच्छी केसर की खुशबू आती है इसके अंदर, खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, लाजवाब होता है। प्रेगनेंसी में भी हम इसे खा सकते हैं, क्योंकि अभी हमारी प्रेगनेंसी रेसिपी सीरीज भी शुरू है, तो हम इन्हें प्रेगनेंसी में भी खा सकते हैं। ज़्यादा ना खाए बिल्कुल भी, क्योंकि केसर भी डाला है हमने। पर अभी बारिश लगने के बाद हम इसे बिल्कुल खा सकते हैं। अभी तो गर्मी का भी मौसम है और हम ये बाद में खाने के लिए ही बना रहे हैं। आप इसे फ्रिज में रखें, फ्रिज के जो डोर है, डोर के साइड में एक जार के अंदर भरकर रख दीजिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा ये, और खाने में भी बहुत टेस्टी लगने वाला है ये। कभी भी हम ब्रेड, थोड़ा सा ब्रेड को बटर लगाकर सेके और ऊपर यहाँ आम का मुरब्बा लगाकर खाएं, फिर देखिए आप इसका स्वाद कितना बेहतर आता है। हमें इसी तरह से बाहर के हमें जैम मुरब्बा बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। पता नहीं कौन कौन से फूड प्रेजर्वेटिव डाले हुए होते हैं, तो हमें बिल्कुल भी बाहर की चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए। आज के इस दौर में सिर्फ अपनी अपनी इम्यूनिटी पावर ही सभी को काम आई है, और बाहर का जो फूड प्रिजर्वेटिव से बनी हुई व्यंजन होते हैं बिल्कुल भी इम्यूनिटी पावर नहीं होती है। जो हमारे शास्त्र में लिखा गया है, जो हमारा ओरिजिनल खाना है, हमें वही खाना खाना चाहिए, ताकि सभी की इम्यूनिटी पावर बिल्कुल बढ़िया बनी रहे। और घर में बड़े ही जब इस तरह से खाना नहीं खाएंगे तो फिर बच्चे तो बिल्कुल भी नहीं खाने वाले हैं। इन बातों का भी हमें घर में ध्यान रखना चाहिए, ताकि घर में सभी इसी तरह के व्यंजन खाए और इसी तरह के व्यंजन बनाए। सिंपल देसी फूड बनाए आप, ताकि आपके बच्चों को सभी को देसी फूड खाने की आदत सी हो जाए और वह देसी फूड ही खाए। देखिए अब थोड़ा थोड़ा मेल्ट हो रही है हमारी शक्कर ये, और अब हम इसे गैस का फ्लेम थोड़ा धीमा कर देंगे। धीमा कर कर आप छोड़कर थोड़ा दूसरा काम भी कर सकते हैं, ताकि धीमे धीमे गैस पर शक्कर थोड़ी पकती रहने वाली है। लगभग इसे आधा घंटा लगा है पकने के लिए, तब यहाँ आधा घंटा लगता है, तभी यहाँ मैंगो का मुरब्बा बिल्कुल पककर बढ़िया तैयार होता है। ध्यान रहे ज़्यादा पतला भी ना हो और ज़्यादा सख्त भी ना हो। ज़्यादा सख्त होगा तो ब्रेड के ऊपर लगाने के लिए, पराठा के साथ खाने के लिए बड़ी परेशानी होने वाली है। पर अगर सख्त नहीं होगा, थोड़ा सॉफ्ट रहेगा, तभी यहाँ अच्छे से हम बाइट में भरकर ले सकते हैं इसे। तो इस बात का, छोटी बात का हमें ध्यान रखना चाहिए। व्यंजन दिखने में सुंदर भी और टेस्टी भी और परफेक्ट बनना ही चाहिए। सामग्री भी इतनी ज़्यादा लगने वाली नहीं होती है। देखिए अब ये केसर का पानी बिल्कुल तैयार हो गया है हमारा, और हमने यह पूरा इसके अंदर डाल दिया है। इससे फूड कलर भी आ गया है इसे, और खुशबू भी आ गई है केसर की। और ध्यान रखें इसे कभी अगर गला खराब होने वाला मैंगो हो तो बिल्कुल भी गला भी खराब नहीं होने वाला है इस केसर की वजह से।
तो हमें केसर ज़रूर ज़रूर ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डालें वरना ना डालें, पर केसर डालने के तीन बेनिफिट होते हैं। एक तो हमने फूड कलर डालने की कोई आवश्यकता नहीं होती है, गला ख़राब नहीं होता है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है और केसर खाना अच्छी बात होती है सेहत के लिए बहुत ही। तो इसके लिए बहुत थोड़े से धागे डाले हमने केसर के और अभी भी गैस का फ्लेम धीमा है ये। बीच बीच में हमने इसे और चलाया है ताकि नीचे बिल्कुल जले नहीं। वैसे जब तक थोड़ा शक्कर का पानी है इसके अंदर तब तक बिल्कुल भी जलने वाला नहीं है। आप मेरी और भी मैंगो की रेसिपी देखें मेरे चैनल पर। मैंगो रवा लड्डू बनाए हैं मैंने, मैंगो सूजी बर्फ़ी बनाई है, बहुत ही बढ़िया टेस्टी बनकर तैयार हुए थे। आप भी एक बार ज़रूर ज़रूर ट्राई करें और यहाँ आम का मुरब्बा भी ट्राई करें। दिखने में भी ये इतना बेहतर दिखता है कि आप सोच भी नहीं सकते। देखते ही आपका मन होने वाला है इसे खाने का। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो तुरंत मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। देखिए आप कितना बढ़िया हमारा आम का मुरब्बा पककर तैयार हो रहा है। और मेरे नए चैनल असल स्वाद पर भी आप जाकर मेरा चैनल वहाँ भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मराठी, जो लोग मराठी पसंद करते हैं, जिन्हें मराठी भाषा आती है, जिन्हें हिंदी के लिए थोड़ा प्रॉब्लम होता है, जो मराठी में चैनल देखते हैं, उनके, उन सभी के लिए मैंने एक मराठी चैनल भी बनाया है। तो आप मेरे मराठी चैनल को भी देखिए। देखिए मैंगो का मुरब्बा हमारा पूरा पक चुका है, तभी हमने इलायची पाउडर इसके अंदर डाल दी है। ध्यान रहे इलायची पाउडर पहले बिल्कुल भी ना डालें। थोड़ा अच्छे से मिक्स कर दिया है हमने और गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। ध्यान से देखिए आप, यह कितना पतला है, इतना ही पतला हमें रहने देना है इसे। अब हम पूरा इसे 24 घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। 24 घंटे बाद देखिए अब इतना सख्त हो चुका है ये। तो हमें पतला रखते समय ध्यान रखना चाहिए कि ठंडा होकर और गाढ़ा होने वाला है ये। तो इसके लिए वीडियो को भी अंत तक ज़रूर ज़रूर देखिए ताकि सभी पूरा व्यंजन अंत तक आपको समझ में आए। देखिए अब कितना गाढ़ा बन चुका है हमारा ये मैंगो का मुरब्बा। तो अब हम इसे जार के अंदर भर कर रखेंगे। देखिए अब केसर कितना बढ़िया लग रहा है हमारे इसका मैंगो मुरब्बे का। और अब देखिए आप इसको इस तरह से लेकर भर दीजिए जार में। कांच वाले जार में भरा है हमने ये, और आप फ्रिज में रख दीजिए। फिर देखिए आप इसका स्वाद कितना बेहतर आता है। खाने में बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बना है ये। ब्रेड पर तो यह इतना भी ज़्यादा टेस्टी लगता है कि आप सोच भी नहीं सकते। आप जब भी ऐसे घर का बना हुआ मुरब्बा या जैम खाएंगे तो बाहर का जैम मुरब्बा खाना बिल्कुल भूल जाने वाले हैं। बाहर के मुरब्बे में और जैम में बिल्कुल भी केसर डाला हुआ नहीं होता है। देखिए आप कितना बढ़िया हमारा मुरब्बा बनकर तैयार हुआ है।